Hello friends, S M T channel में आपका दिल से स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, इन दिस वीडियो हम लोग Encash के बारे में जानेंगे कि Encash क्या होता है। ठीक है, कोई भी ऑर्डर आप सेल करते हो तो वहाँ पे आपको Encash का एक ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पे देखिए, मैं आपको हाईलाइट कर रहा हूँ। यहाँ पे Encash का ऑप्शन क्या है और आपको Encash कैसे बेनिफिट करता है इन HDFC Securities Brokerage अगर आपके पास है तो यहाँ से आपको कैसे बेनिफिट मिलेगा। तो ये वीडियो में पूरा हम लोग इस विषय पर डिस्कस करने वाला है, तो वीडियो को ज़रूर एंड तक देखिएगा। और अगर फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा कि कैसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको हर रोज़ मिलता रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, Encash का मतलब है आपको अगर पैसा बहुत अर्जेंट चाहिए, ऐसे नॉर्मली होता क्या है, आप कोई ऑर्डर अगर सेल करते हो, कोई स्टॉक्स अगर सेल करते हैं आप, तो उसको तीन दिन लगता है आपका अकाउंट में डिपॉजिट होने पर। टी प्लस टू इसको बोलते हैं, T plus two. T plus two in the sense इसका तीन दिन ट्रेडिंग डे एक दिन हो गया और दो दिन मतलब थ्री डेज आपको वेट करना पड़ेगा। आपने अगर कोई स्टॉक सेल किया है, उस स्टॉक्स का जो पैसा है, उस स्टॉक्स का पैसा आपके bank account में डिपॉजिट होने के लिए तीन दिन टाइम लग जाता है। तो बट आपको अगर बहुत ही अर्जेंटली उसी दिन पैसा चाहिए, जिस दिन आपने बेचे हो उसी दिन को अगर पैसा चाहिए, तो बहुत अर्जेंट आपका पैसे की ज़रूरत है, उसी दिन आपको पैसे चाहिए, तभी आपको Encash करना चाहिए। तो उसके लिए Encash ऑप्शन दिया गया है। ठीक है, उसके लिए ये Encash ऑप्शन जो है आपको एनेबल तब कर देना है। तो फॉर एग्जांपल आपके पास अगर एक शेयर्स है, मान लीजिए टाटा मोटर्स का शेयर्स आपके पास है हंड्रेड क्वांटिटी का, ठीक है, तो आपने बीएसई पर गए, Encash बीएसई पर गए या फिर एनएसई पर गए जहाँ पर आपने ख़रीदा था, या फिर आप एनएसई में ख़रीद के बीएसई में भी सेल कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, मैं यहाँ पे Encash कर लेता हूँ क्योंकि मुझे अभी पैसे का ज़रूरत है, आज बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट कुछ काम है, मुझे पैसा चाहिए, मैं तीन दिन वेट नहीं कर सकता हूँ। ठीक है, तो मुझे इस टाटा मोटर्स को स्टॉक्स को बेचना है। मैंने इसको कब ख़रीदा, इसका जो प्राइस था टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ तब मैंने ख़रीदा हुआ था। ये मैंने आपको एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ। तो मुझे टू फिफ्टी में ख़रीदा हुआ स्टॉक्स अभी मैं इसको टू नाइन्टी फाइव में बेचना चाहता हूँ, क्योंकि मुझे आज लगता है ये स्टॉक्स टू नाइन्टी फाइव पर जाने वाला है और मुझे जैसे ही जाएगा इसको बेच के मेरा जो पैसा होगा वो मुझे पैसा Encash में मिल जाना चाहिए, मेरे bank account में आज ही मुझे पैसा आ जाना चाहिए। ठीक है, तो आपने टू फिफ्टी पर ख़रीदा हुआ स्टॉक्स यहाँ पे हंड्रेड, हंड्रेड क्वान्टिटी आपके पास है, तो यहाँ पे आपने हंड्रेड डाल दिया है और प्राइस आप चाहते हो कि टू नाइन्टी फाइव पर आपको बेचना है, तो यहाँ पे आपने टू नाइन्टी फाइव कर दिया हो। ठीक है, तो इसको आप क्या करना है, आपने ऑलरेडी Encash यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया है आपने Encash ऑर्डर टाइप।
तो आप जब बेचोगे स्टॉक्स को, उसको आपका जो पैसा है उसी दिन आपके bank account में वो पैसा आ जाएगा, ठीक है। आप क्वेश्चन ये होता है कि क्वेश्चन आपका ये जो पैसा आप उसी दिन चाहते हो, ठीक है, तो उसी दिन आपको पैसा अगर मिलता है तो कितना कुछ चार्जेस है क्या उसके लिए? हाँ बिल्कुल है। नॉर्मल जो Brokerage चार्जेस है उसके ऊपर आपको zero point zero two percent का चार्जेस बियर करना पड़ेगा, ठीक है। नहीं तो फिर सभी इन्वेस्टर्स लोग यही बोलता है, यही चाह, चाहेगा कि मैं जिस दिन ट्रेडिंग करता हूँ उसी दिन का प्राइस उसी दिन मुझे वापस डिपॉजिट कीजिए मेरे बैंक में, ठीक है। बट ऐसा तो होता नहीं है। पहले ब्रोकरेज क्या करता है, आपका जो स्टॉक्स आप बेचते हो या बाई करते हो उसका इंस्ट्रक्शन सिक्योरिटीज़ को भेज, एक्सचेंज को भेजता है, एक्सचेंज फिर उसका प्रोसेस करता है, फिर उसका फिर मनी वापस आते आते आपके bank account में तीन दिन लग जाता है, थ्री डेज, ठीक है। यही नॉर्मल प्रोसेस है। बट अगर आपके पास पैसे की ज़रूरत है तो ब्रोकरेज will arrange, ठीक है, ब्रोकरेज आपको अरेंज करके उसी दिन आपको पैसा दे देगा। तो उसके लिए आपको क्या है, आपको zero point zero two percent का एक्स्ट्रा पैसा ब्रोकरेज आपको, जो Brokerage चार्जेस लगेगा, मान लीजिए आपका Brokerage चार्जेस टोटल फाइव हंड्रेड लगेगा, इसके ऊपर आपको zero point zero two percent और ब्रोकरेज देना है, क्योंकि आपको उसी दिन को पैसा वापस आपको डिपॉजिट करना है बैंक में, है ना, पैसा लेना है आपको बैंक में। तो इसीलिए जो नॉर्मल Brokerage चार्जेस है उसके ऊपर zero point zero two percent और भी चार्ज करता है HDFC Securities ने। फिर आपको पैसा उसी दिन बैंक में आपका ट्रांसफ़र हो जाएगा जब ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाता है तब, ठीक है। तो यही होता है मेन फंडा ऑफ द ये आपका शॉर्ट, सॉरी आपका ये Encash का, ठीक है। यहाँ पे देखिए product type Encash, आपने 295 पर सेल कर दिया, 100 क्वांटिटी है आपके पास, 100 क्वांटिटी आपने सेल कर दिया और आपने इसको Encash के जरिए अपने ब्रोकरेज को बता दिया कि मेरा जो पैसा है आज मैं ट्रेडिंग कर रहा हूँ, ये एग्जीक्यूट होता है तो आज पैसा आज ही मेरे bank account में जमा कर दिया जाए, ठीक है। तो सिक्योरिटी ब्रोकरेज क्या करेगा, आपका जो ट्रेडिंग वाला पैसा है आज ही के दिन में आपका bank account में डिपॉजिट कर देगा, बट उसके लिए आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा चार्ज देना पड़ेगा। चार्जेस है zero point zero two percent extra charges brokerage के ऊपर। नॉर्मल ब्रोकरेज जो होता है उसके ऊपर आपको zero point zero two percent का एक्स्ट्रा चार्जेस आपको पे करना पड़ेगा, ठीक है। तो off market orders not allowed for this selected product. आप अभी आप मार्केट ऑफ है तो मैं आपको डेमो पूरी तरह से नहीं दिखा सकता, बट यही है नॉर्मली आपको यहाँ पे कंफर्म ऑर्डर पर क्लिक करना है। कंफर्म ऑर्डर आप जैसे करोगे आपका वो ऑर्डर लाइन पर हो जाएगा। जब ये स्टॉक का वैल्यू 295 पर हिट करेगा फिर आपका वो एग्जीक्यूट हो जाएगा। और जैसे एग्जीक्यूट हो जाएगा, आपने ये Encash किया हुआ है तो इसका पूरा पैसा हंड्रेड हंड्रेड क्वांटिटी के जितना भी पैसा होता है twenty nine thousand five hundred होता है, यहाँ पे कुछ आपका Brokerage काटेगा, तो जितना भी Brokerage काटेगा उसके ऊपर zero point zero two five percent और भी ऐड होगा, फिर आपका two twenty nine thousand five hundred ऊपर Brokerage काट के आपका सारा पैसा आपका bank account में उसी दिन डिपॉजिट हो जाएगा। ठीक है, so that you can utilize your money. आपका कुछ ज़रूरत है, बहुत अर्जेंट काम है, उसी पैसा आपको चाहिए तो उसी दिन आपको पैसे लेना है, तो आप Encash ऑप्शन का सिलेक्ट कर सकते हैं, इसलिए Encash का ऑप्शन दिया गया है। ठीक है, बट उसके लिए आपको थोड़ा सा ज़्यादा पैसा भी पे करना पड़ रहा है, zero point zero two percent on overall brokerage. ठीक है, जो Brokerage होता है उसके ऊपर भी और भी ज़्यादा extra zero point zero two percent का Brokerage आपको एक्स्ट्रा देना है, क्योंकि you are getting this service facilities कि सेम डे पैसा बैंक में डिपॉजिट। ठीक है, यही होता है Encash का आ, मतलब इन HDFC Securities. चाहो तो आप इसको यूटिलाइज़ कर सकते हैं, अगर आपका कुछ अर्जेंसी है मनी का तभी आप जाके इसको यूटिलाइज़ कीजिए, क्योंकि इसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा पैसा Brokerage को देना होता है। अगर आपको पैसा की ज़रूरत नहीं होता है तो Encash करने का कोई ज़रूरत नहीं है। होपफुली वीडियो को इन्फॉर्मेटिव लगा है, आपको जानकारी मिल गया है कि Encash कब use करते हैं। ठीक है, इन HDFC Securities. अगर इन्फॉर्मेटिव लगा है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, वीडियो को ज़रूर, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड चैनल के साथ बने रहिए फॉर ऐसे मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के तक।